Hello friends, यह देखिए आज मैं बहुत ही सुन्दर और चोटा चोटा डिजाइन देंकर आई हूँ, यह हल्की ठंड के लिए बनाया जा सकता है, देखिए कितना सुन्दर डिजाइन बना है, अब यह फोर फोर डॉ में कम्प्लीट हो जाता है वैसे यह वन रॉ का ही डिजाइन है, त्री रोह हमें सिंपल कंप्लीट करने पड़ती हैं यह देखिए अब इस में मैंने तू रोह एक सीदी साइड से एक रोंग साइड से तू रोह कंप्लीट कर ली हैं अब मैं आपको डिजाइन बताऊंगी यह कैसे बनाया गया है यह देखिए एक फंदा हम सिलिप करेंगे दागा पीछे रखेंगे और इस परकार से दागा पीछे रखते हुए यह देखिए तू फंदों का वन करेंगे दागा पीछे रखें और आगे की तरफ बुने तो अपने आप जाली भी बन जाएगे और फंदा भी कम हो जाएगा फिर से दागा पीछे करें और इस परकार से फंदा भुने ये देखें दागा पीछे किये और दो फंदों का एक साथ भुना ऐसे दागा पीछे रखें और फिर से इस परकार बन दे फिर दागा पीछे किया और ये इस परकार से बना ये दागा पीछे रखें और इस परकार से आप गुण दे पूरी रोह हमें इसी परकार से कंपलेट करने दागा पीछे, आगे की तरफ बुनना है, दागा पीछे रखना है, और आगे की तरफ बुनना है, ऐसे, यह देख, दागा पीछे रखो, और आगे की तरफ बुना है, इसी से यह डिजैन बनकर तयार हो जाएगा, ये टू टू फंदों का multiply किया गया है अब टू फंदे का multiply करके फंदे डाल लें ये देखें ये हमारी design की one row है इसी से हमारा design बन जाता है अब हम wrong side से बुनेंगे तो ये पूरी row उटा उटा इस परकार से complete करेंगे जो ये दागा है इसको यहां से बुन लेंगे इसको उतारेंगे नहीं इसको पूरा इसी परकार से बुन लेंगे पूरी row आप इस परकार complete करेंगे ये रोंग side पूरी row इसी तरह से complete करनी है इह देखिया अब आवे हम सीधी side सीधी side में कैसे करेंगे इह देखिए एकदम simple तरिके से बनाएंगे सीधा सीधा पूरा row सीधा सीधा complete करेंगे डिजैन सुरू करने से पहले हम two row simple डालते हैं तो वही रो हम simple डाल रहे हैं एक सीधी side सी और एक उटी side सी ये हमारी सीधी side complete होगे अब आगे हम wrong side रोंग side भी पूरी row उटा उटा बिल्कुल one row का डिजैन है ये और बाकी three row ये सीधा सीधा complete होने भोती जीए और बनने के बाद बहुत सुंदर लगता है हलकी ठंड के लिए आप इसका प्रियोग कर सकते हैं अब देखिए आगे कैसे करना है पहले हमने फर्ष्ट पंदा स्लीप करके यहां पर जाली डाली थी लेकिन अब हम तू फंदे बुनेंगे ये फंदा स्लीप किया ये फंदा बुन लीजिए बुनने के बाद फिर दागे को पीछे रखे फिर से ऐसे ही कीजिए ये इसे दागा पीछे तू का वन दागा पीछे तू का वन दागा पीछे ये टू फंदे लीजिए और आगे की तरब बुनिए सीधे ऐसे दागा पीछे रखे यहां पर बस आपको जैसे फर्स्ट रोग बनाई हमने तो एक फंदा स्लीप किया था अब फूर्थ रोग बनाएंगे तो टू फंदे स्लीप करने हैं और आगे उसी परक पीछे दागा करें और आगे की तरब बुनिए पीछे दागा करें और टू फंदे एक साथ लेकर आगे की तरब बुनिए ऐसे इस परकार से हमारा डिजैन बनता रहेगा बहुत ही जी है बिगनर्स भी इसे बुन सकते हैं और हम भी बुन सकते हैं यह देखें अब पीछे दागा करके यहां टू फंदे सीधे बुनिए यह देखें आगे फिर से इसी परकार थ्री रोव सिंपल कंप्लीट होंगी और यही बार बार आपको रिपीट करनी है देखें कितना सुंदर डिजैन बन कराया है अगर आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए शेर कीजिए कोमेंट कीजिए और सस्क्राइब जरूर कीजिए